तो दोस्तों, आज हम बनाएँगे पोहे के टेस्टी चटपटा नाश्ता। ये नाश्ता बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप इसे सुबह शाम के नाश्ते में बना सकते हैं या बच्चों के टिफ़िन के लिए भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है दोस्तों, और देखने में तो बहुत ही ज़्यादा मस्त लगता है और खाने में तो पूछिए ही मत, एकदम से क्रिस्पी और करारा, अंदर से थोड़ा सा सॉफ्ट। तो दोस्तों ये देखिए नाश्ता। तो चलिए दोस्तों बनाते हैं इस नाश्ते को। तो दोस्तों इसके लिए हम एक कटोरी पोहा लिए हैं। आप कोई भी कप या कटोरी से ले सकते हैं और इसे दो से तीन बार अच्छे से धुल लेंगे। तो चलिए पहले इसे धो लेते हैं, उसके बाद तो देखिए हमने दो से तीन बार इसे अच्छे से धो लिया हुआ है और इसे पानी में भिगोकर थोड़ी देर के लिए रख देते हैं ताकि पोहा अच्छे से फूल जाए। ये देखिए पोहा अच्छे से फूल चुका है, इसकी पानी हम निकाल लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों हमने इसकी पानी निकाल ली हुई है और इसे मैश कर लेते हैं। ये बहुत ही जल्दी मैश हो जाते हैं और बहुत ही जल्दी मैश हो जाते हैं और ये डो फॉर्म में आ जाते हैं। तो चलिए अच्छे से मैश कर लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों कितना बढ़िया ये डो फॉर्म में आ गया है। तो इसमें हम डालेंगे दो उबले आलू। तो ये हमने आलू को उबाल कर मैश करके रख लिया हुआ था। तो चलिए इसको इसी में मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। तो इस तरीके से अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि अच्छे से ये मिक्स हो जाए। तो देख सकते हैं अब इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे। तो आधा चम्मच डालेंगे भुना हुआ जीरा पाउडर, आधा चम्मच साबुत जीरा डालेंगे, आधा चम्मच चाट मसाला, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और चार हरी मिर्च को बारीक कट कर लिया हुआ है। थोड़ा सा हमने कड़ी पत्ता को बारीक कट कर लिया हुआ है, नमक स्वाद के अनुसार। आप धनिया पत्ती भी डाल सकते हैं इसमें, आपकी पसंद, अगर आपको पसंद हो तो आप दोनों डाल सकते हैं, नहीं तो धनिया पत्ती भी डाल सकते हैं। तो चलिए डो हमने बना लिया हुआ है, इसमें हम डालेंगे गेहूँ का आटा। तो दोस्तों हमने एक चौथाई कप गेहूँ का आटा लिया हुआ है, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे इसमें। तो देख सकते हैं, और इसे हम अच्छे से मिक्स करके डो फॉर्म में इसे कर लेंगे। तो चलिए ये देखिए ये डो फॉर्म में आ गया है और हाथ को क्लीन कर लेते हैं और थोड़ा सा हाथ में ऑयल लगाएंगे और इसकी हम पेड़े बनाएंगे और इस तरीके से पेड़े बना लेंगे। देख सकते हैं आप चाहे तो अपने मनपसंद का शेप इसे दे सकते हैं। तो एक और बनाकर मैं आपको दिखा देती हूँ। बहुत ही आसान है बनाना दोस्तों और बहुत ही झटपट बनकर तैयार हो जाता है। तो कम समय में अगर कुछ बनाना है तो ये ज़रूर ट्राई करिएगा दोस्तों। तो इस तरीके से हमने सारे नाश्ते बनाकर तैयार कर लिए हुए हैं। तेल गरम है तो चलिए इसे फ्राई कर लेते हैं। तो दोस्तों इसे मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे ताकि ये अंदर तक बहुत अच्छे से क्रिस्प हो पाए। अगर हाई फ्लेम पे करेंगे तो ये ऊपर से जल्दी लाल हो जाएंगे और अंदर से क्रिस्प नहीं हो पाएंगे। तो इस बात का हमें ध्यान रखना है कि मीडियम फ्लेम पे थोड़ा पेशेंस रख के हम करेंगे और इसे उलटते पुलटते हुए फ्राई करेंगे। तो दोस्तों अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और प्यारा सा कमेंट ज़रूर करिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।
तो इस तरीके से ये देखिए नाश्ता हमारा फूल भी गया है, बहुत ही सुंदर लग रहा है देखने में। तो अगर अचानक मेहमान आ जाए तो ये नाश्ता बनाइएगा, बहुत ही झटपट बनकर तैयार भी होता है, मेहमान को भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो चलिए फ्राई हो चुके हैं, इसे निकाल लेते हैं और आपको हम दिखाएंगे कि नाश्ता बना कैसा है। तो देखने में तो काफ़ी बढ़िया लग रहा है। तो ये देखिए हमारा नाश्ता बनकर तैयार हो गया है दोस्तों। तो इसे एंजॉय करिए दोस्तों और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करिए।